हरे क्रिश्ना रादे रादे तो आज हम काना जी को पगडी बानना सिखेंगे पगडी बानने से पहले हम काना जी को केश धारण करवाएंगे सि가 को फगडी बानना बहुत ही आसान है हम कपड़े को कानाची के सर के आसपास उमाएंगे जिससे बहुत ही सुंदर पगड़ी बनकर त्यार होगे ये पगड़ी बानना बहुत ही आसान है कोई भी इसको सरलता से बाद सकता है तो देखे और आपनी ट्राइ केज़े अब हम इस कपड़े के आख्री पोने को पिन से दबादे तो देखिए हम कैसे पिन लगाते हैं पिन बहुत ही ध्यान से लगाएं पिकानाजी को लगेना अब हम पगड़ी को जरी के कपड़े से सजाएंगे आप इसकी जगा लेस का भी उज़ कर सकते हैं अब हम पगड़ी में कानाजी का मोर पंक लगाएंगे अब हम पगड़ी में कुछ और अटैच्मेंट्स लगाएंगे जिससे हमारी पगड़ी और भी सुन्दर लगेगी तो देखिए हमारे कानाजी सचकर हर्याली तीज के लिए तयार हो चुके हैं तो देखिए किते सुन्दर लगते हैं हमारे कानाजी आप भी कमेंट्स करकर और लाइक करकर बताइएगा कि आपके कानाजी का शिंगार कैसा लगा अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें राधे राधे अच्छा जाहा है